नमस्कार साथियों, दोस्तों पिछले कुछ सालों से साउथ फिल्मों को दर्शकों ने काफ़ी पसंद किया हुआ है। पहले अगर बात करें तो पहले के टाइम पे लोग साउथ की फिल्मों को या तो यूट्यूब पर देखते थे या तो वे टीवी पर देखते थे, लेकिन पिछले कुछ सालों से बड़े पर्दे पर भी साउथ की हिंदी डबिंग फिल्मों को लोग काफ़ी पसंद कर रहे हैं। के जी एफ टू की बात करें या फिर बात करें पुष्पा की या फिर बात करें ट्रिपल आर की, इन सभी फिल्मों को लोगों ने काफ़ी प्यार दिया है। दोस्तों ऐसे में साउथ की फिल्मों से इंस्पिरेशन लेकर अन्य इंडस्ट्री के लोग वहां से कुछ ना कुछ कॉपी कर रहे हैं, कुछ ना कुछ चीज़ें सीख रहे हैं। हाल ही में बात करें तो जब फिल्म का ट्रेलर लॉन्च किया जाता है, यह काफ़ी अहम होता है कि फिल्म का ट्रेलर कब लॉन्च होगा, ट्रेलर में क्या-क्या दिखाया जाएगा। साउथ की स्टाइल को कॉपी करते हुए हमारे छॉलीवुड ने और बॉलीवुड ने यह चीज़ सीखा है कि ट्रेलर को लॉन्च करने का सबसे सही समय क्या होता है। तो दोस्तों हम बात करें साउथ फिल्मों की तो वहाँ पर ऐसा देखा जाता है कि वहाँ के जो ट्रेलर है वह फिल्म के रिलीज डेट से मात्र सात दिन पहले ही रिलीज किए जाते हैं। आप किसी भी फिल्म का एग्जाम्पल उठा लीजिए, साउथ की फिल्मों में ऐसा ही होता है कि फिल्म के रिलीज के मात्र सात दिन या दस दिन पहले ही उसके ट्रेलर को लॉन्च किया जाता है। दोस्तों छॉलीवुड और बॉलीवुड में भी यह चलन चल पड़ा है कि अब फिल्म का ट्रेलर एक हफ्ता पहले ही डाला जाने लगा है, वरना कुछ सालों पहले ऐसा होता था कि फिल्म के ट्रेलर को एक महीने पहले, कभी-कभी तो दो महीने पहले भी रिलीज कर दिया जाता था, जिससे पब्लिसिटी करने में आसानी होती थी। लेकिन अब साउथ के स्टाइल को यहाँ के लोगों ने भी आजमाना शुरू कर दिया है और छॉलीवुड में भी इसका चलन चल पड़ा है। हाल ही में हमने देखा कि Satish jain ने अपनी नई फिल्म ले शुरू हो गए maya ke kahani का ट्रेलर मात्र फिल्म के रिलीज से दस दिन पहले ही रिलीज किया था। दोस्तों फिल्म की रिलीज डेट थी चार मई और उन्होंने चौबीस मई के करीब अपने फिल्म का ट्रेलर लॉन्च किया था, जिससे काफ़ी अच्छी प्रतिक्रिया मिली और फिल्म आज सुपरहिट साबित हुई है। वहीं पर सलमान खान ने भी अपनी फिल्म जो कि अप्रैल के माह में रिलीज हुई थी, किसी का भाई किसी का जान, इसका ट्रेलर भी उन्होंने करीबन बीस दिन पहले ही रिलीज किया था। वहीं पर शाहरुख खान की फिल्म पठान का ट्रेलर भी करीबन बीस दिन पहले ही रिलीज हुआ था। वहीं पर अब बात करें कि छत्तीसगढ़ में महिलाओं पर आधारित एक फिल्म आ रही है, महिलाओं के सम्मान पर जो फिल्म बनी है उसका नाम है वैदेही, जो कि नौ जून को रिलीज होने वाली है। तो दोस्तों वैदेही नौ जून को रिलीज होगी, लेकिन उसका ट्रेलर अभी तक लॉन्च नहीं हुआ है। हालांकि उसके गाने धूम मचा रहे हैं, उसके कई गाने हैं जो कि दर्शकों को पसंद आ रहे हैं। उसका एक गाना जय जय श्री राम तो करीबन अप्रैल के महीने पर ही रिलीज कर दिया गया था, लेकिन फिल्म का ट्रेलर अभी फिल्म रिलीज से मात्र नौ दिन पहले यानी तीस मई यानी कि कल रिलीज होगी। तो दोस्तों आपने अगर S R K music C G के चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत से कर लीजिए, क्योंकि वहां पर वैदेही का ट्रेलर लॉन्च होने वाला है, जिसका इंतजार दर्शक बेसब्री से कर रहे हैं। यह फिल्म महिलाओं के सम्मान पर आधारित है, यह त्याग और समर्पण की कहानी कहती है।
दोस्तों, हॉलीवुड के जो फिल्म मेकर हैं उन्हें अपनी पूरी फिल्म पूरी दुनिया में ग्लोब में फैलानी होती है, इसलिए उन्हें ऐसा काम करना पड़ता है कि करीबन छः महीने पहले या कभी-कभी तो चार महीने पहले अपने फिल्म के ट्रेलर को रिलीज करना पड़ता है। लेकिन जब से भारत में पैन इंडिया फिल्मों का प्रचलन चल पड़ा है, फिल्म अपने आप ही प्रमोट होने लगती है, उसे प्रमोशन के लिए ट्रेलर की ज़रूरत नहीं पड़ती। बाकी अन्य चीज़ों से फिल्म का अपने आप प्रमोशन हो जाता है। अब छत्तीसगढ़ सहित कई राज्यों में भी फिल्म के ट्रेलर को प्रमोशन के लिए अब एक दो महीने पहले डालने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि आप किसी अन्य माध्यम से अपने प्रमोशन करते रहिए और ट्रेलर को डालिए करीबन दस दिन पहले या पंद्रह दिन पहले। इससे फिल्म को काफ़ी अच्छी पब्लिसिटी मिल रही है। दोस्तों, इसका रिजल्ट काफ़ी प्रभावशाली रहा है। एक हफ्ते पहले ट्रेलर को लॉन्च करने से लोगों में काफ़ी उत्सुकता नज़र आती है और फिल्म को बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। आपका इस पर क्या विचार है, इसे कमेंट पर बताएं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद।